आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने अधिक मास की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ, जिसको सुनने से बहुत फल मिलता है। यानी ये भक्त और भगवान की कथा है, इसीलिए अधिक मास में आप रोज सुने इस कथा को। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार महर्षि दुर्वासा दुर्योधन के महल में पहुँचे, जहाँ उनकी खूब आवभगत हुआ और उसके बाद दुर्योधन ने उन्हें पांडवों से मिलकर आतिथ्य सेवा करने के लिए कहा। ऋषि दुर्वासा भी बात मानकर अपने शिष्यों को लेकर पांडवों के घर जाने के लिए प्रस्तुत हो गए। जब महर्षि दुर्वासा पांडवों के घर पहुँचे तो उन्होंने कहा, आज उनके घर में निवास करेंगे और भोजन ग्रहण करेंगे। उसके बाद युधिष्ठिर में उन युधिष्ठिर ने उन्हें स्नानादि से निवृत्त होकर भोजन के लिए प्रस्तुत करने के लिए कहा। और जब यह बात युधिष्ठिर ने द्रौपदी को बताई तो द्रौपदी की चिंता बढ़ गई और साथ ही साथ पांडवों को भी चिंता बढ़ गई, क्योंकि वो सब भोजन कर चुके थे और भोजन कुछ भी नहीं बचा था। तो महर्षि दुर्वासा का भोजन न करा पाएंगे तो वो श्राप दे देंगे, तो इसीलिए द्रौपदी को बहुत चिंता हो गई। पर उसको याद आई कि सूर्यदेव ने एक अच्छा पात्र दिया था जिसमें अन्न तब तक रहता था जब तक द्रौपदी भोजन न कर ले। पर महर्षि दुर्वासा जब वहाँ पधारे तो पांडवों के साथ द्रौपदी अन्न ग्रहण कर चुकी थी, भोजन कर चुकी थी। तो द्रौपदी को याद आया कि कन्हैया इस बात को जरूर से हल निकालेंगे और वो भगवान को यानी srikrishna जी को याद करने लगी। जैसे ही द्रौपदी ने याद किया वैसे ही मुरलीधर दौड़े चले आए और आकर बोलते हैं कि मैं तो अत्यंत भूखा हूँ, जल्दी से कुछ खाने को दे दो। तो द्रौपदी ने कहा, मोहन, इसीलिए तो तुम्हें पुकारा है, और सारी बात बताई। तब srikrishna ने कहा, देखो तो तुम्हारे अच्छे पात्र में कुछ बाकी रह गया क्या? तो पर द्रौपदी ने द्रौपदी बोली, मैं ग्रहण कर भोजन ग्रहण कर चुकी हूँ और उसमें कुछ भी नहीं बचा है। पर कृष्ण के बार बार भोजन का आग्रह करने पर द्रौपदी ने उनके सामने अच्छा पत्र ला अच्छा पात्र ला कर रख दिया। देवकी नंदन ने देखा कि उसमें एक चावल का दाना शेष रह गया था और उन्होंने जैसे ही वो दाना को खाया, उधर स्नान करके भोजन के लिए आ रहे महर्षि दुर्वासा और उनके शिष्यों का पेट भर गया।
महर्षि दुर्वासा उनके शिष्यों को जैसे ही ये एहसास हुआ कि उनका पेट भर चुका है तो और एक दाना भी ग्रहण करने के लिए नहीं जा सकते हैं, तब वो आपस में बात किए कि pandav ओं को बिना बताए यहाँ से प्रस्थान कर लेंगे और वो वहाँ से प्रस्थान कर गए। इस तरह से भगवान srikrishna जी ने अपने भक्त द्रौपदी का और पंच pandav ओं का लाज बचाए थे। तो ये थी कहानी जिसको सुनने से हाँ हमारे ऊपर भी भगवान का आशीर्वाद बनती है। जय श्री कृष्ण जी की जय।